पुलने की जरूद नहीं पड़ती है लेकिन आप फिर भी समय पर पहुच जाईए चलिए मैच हो रहा है और दोनों ही टीमों को डेर सारी शुपकामना है इस मैच के लिए भी और नए दिवस के लिए भी बेस्ट अफ लग बोद दे टीम पहली गेंद पहली गेंद पर बैक फूट पर जाकर पंच किया है आउट फिल काफी तेज गेंद आती हुई पॉइंट के शेत्रे में दो रनों के लिए दौड लगती हुई दो रन दौड कर पूरे किये और बैक अब देखिए ओ क्या बात है बड़िया बैक अब रमाकांद यहां पर रमा ममा अगर आप विकेट लेते हैं तो मेरे क्याल से कोई एक कलर का सोड़ा आपको मिलेगा रॉयल स्टेक का सोड़ा पहली गेंद पर विकेट नहीं मिला है दूसरी गेंद पर कोशिश जारी है बहुत ही बड़िया तरीके से कलाईयों का उप्योग किया मात्र जरूर देखने मिलता हुआ और बिल्कुल रमा यहां पर रमा ममा की मैं जरूर तारीफ करूँगा इस ग्राउंड के हीरो कहला है जाते है जिस तरीके से शारुक सलमान इस सीजन में काफी फॉर्म में है उसी तरीके से ये गेंबाज ये बल्लेबाज फुल फॉर्म में रम झाल झाल जाती हुई इस वक्त डिकलेर जोन की तरफ एक रंद मिलेगा ज़रूर फिल्डिंग यूनिट टीम की अगर बात करें तो सितारू की कोई कमी नहीं मेगनाद गोनलेस जैसे एक मास्टर माइंड खिलाडी जिने माना जाता है थाना शेत्र में 16 साल इनके ही माग दशन में वागबिल जैसी टीम ने राज किया है वो ही खिलाडी इस बार करार अप रहार गेंजा तीवी आउट अप दपार्क छेर लोग लिए फ़रार तीवी जी टीसी लाइव जलपेश भोईर की टीम इस वक्त इस लाइव इवेंट को कवर करती वी इस बार कारपेट के सारे कहला गया स्टोक गेंज आथीवी डीप एक्स्टा कवर के शेत्र में गेंज को जब तलक के फिल्ड किया जाता यहां पर दॉल कर रनों को किया है पूरा रन मिले हैं दो और स्कोर बोट पर स्कोर दर्शादा हुआ बारा रन पारा जली ले आए अनि पहला स्टका शमाप्ति जले हाई पहला स्टकाम फेला चेंडु वर दोन दावा लिया तया PAC signal terrible tag single ten today शुक करने चाट्का राट के लिए मेफनाद गुनुली यानित्र पारितुशि काले अनि पारितुशिक ग्ति लzo आपको बक्षिश की खेरात कम नहीं मिलेगी आप में टैलेंट है आप में हुनर है इस इनामी राशी को आप ले जा सकते हैं अपने साथ गेनबाज आए है एक बैतरीन अनुभाव से भरपूर जिनके पास क्रिकेट का सबसे ज़्यादा ग्यान आए है गेनबाज मेगनाद गोनले एक बड़ा नाम ठाना शेतर का एक बड़ा खिलाडी के रूप में जाने और पहचाने जाने वाले इस बार बैतरीन तरीके से खेला गया स्टोक पावर जनरेट करकर स्टोक को अंजान दिया गया है गेनबाज आती हुई डीप लॉग आफ के शेतर में क्रिकेट में मनीज में अकसर कहता हूँ आपके पीछे बैक अप होना जरूरी क्रिकेट हो या जिन्दगी हो आपके पीछे बैक अप होना जरूरी अगर बैक अप नहीं होगा तो आपका पैक अप ता है उसी तरीके का द्रिश्य देखने मिला रमा मामा ने बहुत ही बड़िया तरीके से गेन को कवर किया बैक अप में आकर और इस बार ये गेन्द आउट ओफ दॉब स्टम पीचिंग काफी खराब रही मनीश गेन्द रही वाइट के रूप में अतरीक रहनों में एक रहन मिलेगा जरूर अगली गेन्द इस बार गती में थोड़ा सा मिश्रन करने की कोशिश की थी बल्लेबास को बीट करने वाली ये गेन्द अनुभाव इस वक्त काम आता हुआ अनुभाव इस वक्त वो दर्शाते हुए लाइन और लेंद में गेन्बाजी करकर अगली गेन्द इस बार बैक फूट पर जाकर पंच किया गेन्द आतीवी डीप पॉइंट के शेतर में एक रन तेस कदमों से पूरा किया है एक रन से होना पड़ेगा संतूस्ट एक रन से जादा कुछ नजर नहीं आता हुआ सिंगल सिंगल से रनो की तरफ कदम बढ़ाते हुए आकड़े आगे दर्शाते हुए जा पहुचे है 16 रनो पर अगली गेन्द लेका तैयार इस बार मेगनात इस बार शफल हुए पूल किया गेन जाती ही डीप बैकवर्ड स्क्वेर लेक बाउंट्री के बाहार छेर रनो के लिए फरार तो था खुट सांगला पतने पोजिशन वर गितला बोड़ी बैलन्स के लाँ आणे हुख के लाई लेकिन कीपर की जरूर थोड़ी सी चूक अंपायर का इशारा कनवर्ड होता हुआ एक रन सिंगल के साथ रनों की जो रन संक्या है वो आगे बढ़ती हुई स्कोर बोड पर स्कोर दर्शाता हुआ तेवी स्रन जिस तरीके से बात करते हैं मनीश इस टूर्णामेंट को सजाया गया सवारा गया मान लीजिए नई नवेली दुलन को जिस तरीके सा सजाया जाता है उसी तरीके से ओल टीम मेंबर्स ने मिलकर इस ग्राउंड को उसी तरीके सा सजाया और बहुत ही बढ़िया तरीके से ब्लैक कलर की स्क्रीन का यहाँ पर जादा इस्तमाल किया गया कि टूर्णामेंट को नजर ना लगे पहला वर्षया है और पहला वर्षया मदे मात तसास दिमागदार सोडा प्रिक्षय कंसाटी घ्यों नाले फोर्टी प्लस मास्टर्स चेंडोबा फोर्टी प्लस चे सर्वर पता दिकारी और कूप सांगला पते शायजाज जी इकड़े नियोजन के लिए जाते नए गिनबाज आए हैं मेगनाथ पहली गेंद डॉट डिलेवरी बहुत ही बढ़िया सोच लीजिए मनीश के शुरुवात ऐसी हो तो आने वाले प्रतियुगीता कैसी होगी शुरुवात में ही धमा का तो आने वाले मैचेज आने वाले साल होंगे कैसे जरूर अगली गेंद इस बार मेंस टाइमिंग स्टो गेंद हवा में खूद फॉलर त्रो में गेंद को फिल्ड किया मेगनाथ ने खूबसूरत कैच विकेट का पतंग होता हुआ लगता हुआ इस वक्त बैटिकुने टीम को एक और जटका पूल फटका अटेंड के लाता तुम्हाला ते जास्ता यश्मी दूशकत नहीं तुम्हाला बैक फूट लाइन पावर जनरेट कुन तुम्हाला फूल खिसा वा लागतों बिल्कुल फूट और बैक फूट ये दोनों ही चीजों का इस्तमाल अगर आप सही तरीके से घरे क्रिकेट में तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है परिणाम बहुत अच्छा होता है इस बार देखिए फॉल आटरों में गेंग को फिल्ट किया था बहुत ही बढ़िया तरीके से बल्ले बात गेन को समझ नहीं पाय थे पढ़ नहीं पाय थे गेंड शरी से जा टकराई थी, फॉलर त्रो में जाकर खुद गेंड को फिल्ड किया, नौन स्टाक हैंड पर रन आउट का मौका था लेकिन चलिए खैर कोई बात नहीं, अगली गेंड, इस बार गेंड को खेलना चाहरे थे काशी, लेकिन गेंड पहुची हुआ चलिए, मिल एक रन और जिन्दगी में हर एक फ्रेंड जरूरी होता है, अगली गेंड लेका तयार, इस बार देखे, पहले से मन बना लिया था, जोरदार अपील की गई है, अपील में क्या उच्साह जादा है, या फिर आत्म विश्वास की कमी खलतीवी नजर आई, यहाँ पर चतुर आई दिखाई थी, अंपायर पे दबाव बनाने का प्रेशर जरूर किया था, लेकिन अंपायर हमारे तस से मस नहीं होते हुए, अंपायर की में जरूर प्रशंचाह करूंगा, चील की निगाहें रखकर इस मैच की निगरानी कर रहे है, इस बार मेंस टाइमिंग सो गेंद आज को जरूर मिलती हुए, विकेट की सफलता झील कर दिस अे orange बार इसकत मिल Pasब ऑट ठहरे हैं झायर मिल का जिगरा हम जरूर की निगएSabune मिलती हुए, vidéosपकरशाहें तस तार प्रावा थरो प्रावचाहार की तसude की जरू हम है जरूर मिलती हुए, प्रावचाह, विकेट जरूम"; रहें हम स्と思Patर की पार्वानी कर biraz早 त तरफ आपको बढ़ना है तो गेंदो उपर रन आने जरूरी उसी तरीके का द्रिश इस वक्त मनिश देखने मिलता हुआ अगली गेंद इस बार बैकफूट पजाकर पंच किया गेंद आती हुई पॉइंट पॉइंट पॉइंटरी की तरफ किलाडी गेंद को फिल करने की चाहत में एक हाथ से गेन को फिल किया, त्रो किया है, विक्टो के बीच पे दोड लगती हुई, तीन रन का डिमांट है, और यहाँ पर त्रो देखिए, त्रो किस प्रकार का किया गया मनीश, जिस तरीके से पोस्टमेंड वाला, जिस तरीके से कोरियर वाला एड्रेस दूनता है, उसी तरीके से इस वक्त ये त्रो गेन बास को दूनता हुआ नजर आया, उसका फायता हुआ है, तीन रन दोड़ कर पूरे किया है, इस तीन रन के साथ रनों की जो रन संक्या है, वो आगे बढ़ती हुई, जा पहुची है, 28 रनों पर, स्कोर 28 रनों पर दरशाता हुआ, मनीश जिस तरीके से आपने कहा कि गाड़ी अब टॉप गेर में डालनी होगी, रनों की, तब जाकर एक विशाल का है, टार्गेट सैटों का, कदमों का इस्तमाल किया था, डांसिंग डाउंडर स्ट्रोक आ गए थे, गेंग काफी समय तलक के हवा में रही, पॉइंट के खिलाड का, विकेट का हुआ है पतंग, बैटिंग यूनि टीम को लगाए, झाल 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 परनों में एकरन होगा शुमार ओर की हुई है लगबक समाति चार ओरों की समाप्ति के बाद पहले बल्ले बाजी करती हुई टीम जै मला टीम का स्कोर है 34 रन अंपायर की मैं जरूर तारीफ करूंगा दक्ता ठाकूर अंपायर की भूमी का में जो नजर आ रहे हैं मुंबई से बिलॉंग करते हैं अनुभाव से भरपूर अंपायर है और अंपायरिंग कहां कर रहे है 40 प्लस है ठाने डिस्टिक्व प्रीमियर लीग बिल्कुल TPL में अंपायरिंग करते हुए नजर आ रहे हैं और खुद एक अनुभाव से भरपूर अंपायर सब्सक्राइब करते हैं तो फिर यहां पर बैट का फेस कुरना होगा इसे डेट ओवर का जाता है अंतीम और आखरी ओवर याने मुंबई की परिवाशा में तोड़ू फोड़ू ओवर इस ओवर को कहा जाता है क्योंकि इस वक्त बल्लेबाज ना आओ देखते हैं ना ताओ जो भी मिले उसे खाओ इस वक्त रनों की मशीन बनते हैं तो टीम के लिए होगा फाइदा इज़ाफा नहीं तो फिर गे के लिए तैयार हैं बल्लेबाज दिनेश ने पहली गेन पर मन बनाया बड़े हिट केलने का गेन काफी समय तलक के हवा में किलारी गेन के नीचे खुबसूरत कैच विकिट का बतां होता हुआ मेरे खाल से मोहन बल्लेबाजी कर रहे थे आउट ओकर पविलिन की रा मोहन लो पर अब बल्लेबाज बल्लेबाज बिल्कुल इस तरीकी की गलतियां अकसर महंगी पढ़ती हैं जोश में होश को दिया था मिस टाइमिंग स्ट्रोक केल दिया था उसके कारण मिलता हुआ यहाँ पर एक बड़ा चटका विकिट के रूप में इस बार देखिए कदमों का इस्तमाल करकर फ्रंट फुट पर निकलने के बाद बड़े हिट लगाने की कोचिश मुहीम जारी है गेंद रही डॉट के रूप में दिरेश बल्लेबाजी पर आये है न्यू बैट्समेन के रूप में हम देख सकते है गनेश को भेजा गया है अंतिम और आखरी ओवर में फेस करने के लिए इस बीच ये गेंद इस बार देखे एक और मिस टाइमिंग सो गेंद हवा में है कुद गेंद बास कुछ कदम का दौर लगा कर इस गेंद को का झाल झाल सनी का जाता है रियल नेम है मनोज मनोज बहुत ही ला जवाब और यही उनका होम ग्राउंड है अगली गेंद और यहाँ पर देखिए ये गेंद रही डौट के रूप में इस डौट डिलिवरी के साथ पांच ओरों का कोटा हुआ है समाप पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम जै मलहार टीम का स्कोर है 36 रन लक्ष रखा गया है 34 रन के लिए तो बिल्कुल अब यह लक्ष 37 रन 37 रनों का लक्ष है इस मैच को जीतने के लिए अब देखने वाली बात यह है कि इस लक्ष को किस अंदाज में किस तरीके से पार करेगी M.G. Warriors की टीम और बिल्कुल सुनेंगे अगले इनिंग की कहानी एक बैतरीन कॉमेंटेटर मनीश पाडिल के जुमानी जो के आज सुबा से आपके साथ जुड़े हुए है सुनेंगे उनकी जुमानी तो दोस्तों मैं लेता हूँ आप लोगों से इजादत फिर कल समय रहा तो आप लोगों के साथ जॉइंट होंगा और सबसे पहले धन्यवाद 40 प्लस टीम का जिन्नों ने मुझे इस कॉमेंटरी के मच पे मौका दिया एक इनिंग के लिए थैंक्यू सो मच तो चलिए फिर कहीं न कहीं आपसे होगी मुलाकात जब तक के लिए मैं लेता हूँ इजाजात जैहिन जै मारास्ट जै क्रिकेट दन्यवाद शैजाजी वेलाथ वेल काड़ून तुम्ही तुम्छा आफ दिवस कंप्लीट केला है दुसरे माइदा आवर तरी देखेल तुम्ही या ठीकाने आलात तर अमी ठाने पीमेर लिग अजै को श्याजी या ठीकाने लिगाने अध़की वहें हूं वहास आवर राए मत्या ज्याजी या तुम्ही अधाया नग्कीश भेट होना रहा है चैनली अधावाध मिस्टर सुषा शैजाज श्यक अंचा कड़ून एक अनुबवी आवाज आ है और अनुबवाचा माध्य बतों कित्येक्स परदा कासर रोडोली चा एकुणेक्स परदा तैंचा माध्य बतों कवर केले जाता आद एक चांगली जोडी है शहिदाज शेक आनी जैवान पटलांची एक सांगली मेत्री देखीला है तरते ते तो मिविननती गरतु है चला दोन फलनदाज स्पाट्वून दया MG वारियर्स या संगा चा कर दारला मी नम्र विननती करतु है कि लगेच अपले दोन फलनदाज स्पाट्वून दया आम्माला काये अम्मा गुड़ो लेके काड़ी समलोचे काना आमसे टाइम बरला के आमी वात्रा आम तला माइक्रोफोन बंदगरूंड इगुन जाओ पन खेतुमाला कर रहाईचे तर मडुन वारमवार विनेंदी करतो है कि जितका वेल वाचवता हील जितका वेल वाचवा उद्धाचे दिवसात पहिला सामना हाँ नौ वासा सुरू अला रहा है याची नोंद गएचे तर जा संगाला नौ वासा बोलवनत आलेला आहे तैने साध्याट वासा रिपोर्ट करू नौ वासा सामना आन कराईचे मी वारमवार विनेंदी का करतो है करन इस पर द आपली करण जे जे एम इवेंट्स सर्वे सर्वाइ टैनसर आघमन आम चा वी आइपर आइस वर जाले है अने ही जी तुभी मनडप वरसत भी पाहता है तिया माला उपलब्द करूं दिले आदरने सन्मान ने शीवत रुपे जी भोईर एम इवेंचे सर्वे सर्वा धन्निवास सा क्युक्त है तेहां इकोड़ेक सर्व ख्याडूंच अबार वेक्ते करतो है, तुम्चा संगर चांगला खेल नक्की करें, आज नाए जाला दर काई जला, उध्या जा जा दुशा आतने कील चांगला खेल होँश अकतो है, चला, स्ट्राइक वर बैट्समन असेल, दुसरा डाव सुरू हो ज्यानेश्वर स्ट्राइक वर असेल, रमा, अकोट बेदा चेंडू दा खुप सांगला पद्धाते जी स्क्वेर्ड ड्राइब पायला मीदे, चेंडू युगुंज दातो है, स्वीपर कवर क्षेत्रा मदे, एक दाव पूर्ड केली जायल, खुप सांगला पदे आणि, जैं मलार आणि, आणि, जैंडाते जेंटू देकीला पराबूद जाला आए, तब त्यांना देकील जिंगला ची इच्छा आए, आणि इच्छा शक्ती तुझा प्रबढल हसेल, त्थ तुम्ही प्रत्यक स्थेत्रा मदे सांगला कारिय करू शकाल प्लीज घाई करा शेत्रक्षन बदलावाला गेल कर रहाँ उस वे आता सा कॉंबिनेशन उस वाणी डावा दावाता सा कॉंबिनेशन तो मला खेहपट्टी रुपायला मेते हैं अनि मनुन उसकी का है वारव वार शेत्रक्षन करनेयाला संगाला जैमल अरवीन है ओके सारी ज संगहाँ जिंगलां सामना जींगलां तो ट है चर्या चटिगोड टाप पडेवनलेशन फिल्ख कर शेत्र मागे जाते तोई है CT उपस्तिती प्रातनिया आहे तुम्ही जीटी सी लाईव चा माध्य बतु निस पर्दा घर बसल्या सुद्धा पाउशकता है या वेस ओर पीचुता इलिवेशन सांगले चड़ू दिगुंजा इल वाईड अफ लॉंगा सीमारेशे नजीक मात्र अनीला सीमारेशा गाटतो है आणि अशापत दिने पंचांचा इशारा काई ये तो है आज एक्सपेक्टेड आउट आउट आणि अशापत दिने बात जालाया फलन दाज रहामा चला शेंडवा फोर्टी प्लस चे सर्व जेस सद्धसे आयर ख्याडू त्याना विनिंदी करतो वियाईपी डाइच्या जवल याईच्या शेंडवा फोर्टी प्लस चे ओफिशियल टीम आये त्या टीम चे सर्व ख्याडू ना विनिंदी करतो वियाईपी डाइच्या जवल याईच्या शेंडवा फोर्टी प्लस चे ओफिशा देना सद्धसे आये नैनेश्वर अप प्रतीम दर्जाची गुलंदाजी करतो है याँ पहले शटका मदे दुसरा डावात लिया स्ट्राइक वर बैट्समान सेल राम कुरुष्ण और गुलादजी मार्क वर राइट आम ओवर्ट विकेट नैनेश्वर चला घाईकरा मित्रा नुमी वारमवार ही मिननती करतो है अलवलु संध्यकाल रात्री मदे बदलली जाते खुब सांगला पतेरीं जागा बनावली चेंडुला ड्राइव केले जाते स्वीपर कवर शेत्रा मदे सांगला शेत्ररक्षन डीप मदे होते दरम्यान एक दाव पुर्णकेली जायल विकتिपर आपन सतीषं पतेल यानद डावल्ड कामन आय करन खुब सांगलै धरजादा यस्टिरक्षन मेज नेमित तहां संग मदे बतली धम्यान स्क्र Springs आइड टाइम तुमछा मोब्ल स्क्रीन वर लाइड लुड स्क्रीन वर पाइला मगेड है ऐट दूं नाइड पर्दा सुधा पाउच्टए अन्ट मी वार्धी उसा कार्यक्रम सुधा पाउच्तै पुन एक टाएक साल जेंटल पूश एक दाव कंप्लेट के लिए जाहें दा रुपेश बोईर झाल में बोता देह को झाल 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 में झाल झाल कि उाल जालीती मजेच्छ अक्करा दावा वेगाने पुडिंचाते जोड़ लेन या विस्पूल करने दा प्रेतन एज लागते आणि मोहन ला परतावा लागे बाद तुए टूबिकेट डावन और एलेवन झाँ पहला में नौन स्ट्राइक एंडला जाने अवल दर्जाजी गुलंदाजी केली होती या पहला डवा मते जाने दोन दवा कर्च करूँ दोन गड़ी बात केले होती तो राम कुरिश्ण दुम्मला नौन स्ट्राइक एंडला पहला में ते आने स्ट्राइक एंडला फलंदा द यस्टा उद्मसा के लिए जते हैं, बैक टू बैक, दूसरा विकेट. बैक के लिए ले फाल जबो से लिए, बैक युणिनाश में खुआ है, के लिए यह, כ्या आणि मैं भी प्लीज, сам के लिए यह, चुऑरी क्या से लिए, जाणी पैल्य है, तो योग आता आलेला है और तो योग आता पूडिल चिंदुर पूरुण करेल का सतिश पटिल आपले नावावर विक्रम प्रस्तापित करेल का लेट सी दावसंके जाली ती मजेच अकर दवा गडिबाद जलेत आता परेंत तीन पाच्वाक रमांको वर फलंदा जाला है 20 बाल 26 रंस रिक्वाइट वीन खुब सांगल्याप पत्द तीन हाँ क्रिकेट सा खेल करला तो पहला वटला होता की सर्जा सजी एमजी वरियो संग या धावा पूरुण करेल का पन मात्रा खुब सांगल्यापत जी गोलंदा जी होते जाई मल्लार कडून या वेस माता है संदी आहे शेत्रक्षा किये तो जजमेंट के तो सतीश पाडिल है ट्रीक पूर्ण करते हो पहला है गोलंदाज है ट्रीक पूर्ण करना मिस्सा सतीश पाडिल कर द empiezaक डाईब करते होते हैं अालग तर्ण करना मिस्सास काडू है जीन सकते हैं है भी कि दो जले खगल भी ऐतो hypothesis है झाल झाल प्राचेंडरु मदे 24 जवा पूर्ण करवे लगतील। चला प्लीज घाई करा मित्रा नो सर्वल नहीं जवाल यह उन्नका मैं इसुचना सर्वन सटी है फक्त कोणिये का संगा सटी नहीं है सर्व संगाचल्या सर्व ख्याणन सटी है कि तुम्ही स्प्रेडफ वा हरडल करू नका करन तुम्हीं कित्यक उन्पाउसराली जासता पाहिले तक्रिकेट मदे आमचा पेक्षान आयने करून धाता हाथी पंदरा जासता पाहिली तस्तील। अट्रा चेंडो चोविस आमचे गर स्ट्राइक वर असेल पलंदाज सतीश आणि नौन स्ट्राइक लासेल रामकृष्ण जो सद्ध्याचा घडिला फॉर्म मदे आहे और एक विश्वास ठेवू शोकता आपन एमजी वारियर संगा करून रामकृष्ण वर एक विश्वास आपन ठेवू शोकता कि तो हाँ सामना शेवूट परता घ्यून जाहिल। वपी चोता वेवसित बैट वर आला नाही है यस्टरक्षक सोता चेंडू अडवाल जाहिल पंटा तुई मत्र एक दाव घोशां की शेत्रत मेल दाव संक्या जाले ती मंजेच चवुदा धावा 14 ट्रंस थेमबी थेमबी तरड़ी साचे एक शटकार जा सोडला तेवे तर अबर जैमल्लार या संगाची आता मत्र शोद घेतला जात्तो है विकेटचा शोद घेतला जात्तो है शटकारांचा ओवर पी चोता खुब चांगला फॉलोतर में शेत्र अक्षन पायला में एक गोलंदाज गणेश चा मी मनाला होतो है कि वन अफ बेस्ट बॉलर इन जानोते धावा पूर्ण करने साथी तो सक्षम जानोते पन आत्मविश्वासा सोबत तुमचा कड़े जिंकनेची भूक तुमचा संगाला विजय मिलून नेना साथी प्रामनिकता अस्टना खुब घरजेचा आहे आणि तो प्रहत्ना दोनी संगाय करनोते करन लो स्कोरिं सामना होता अणि वाटला होता कि सर्जा सजी जिंकेल एमजी वारियर्स बटसका होतना यह एज लागते सतीश आहे सतीश जेल सोडना नहे परता मला गेल सतीश ला करने तो एक सबता आहे आहे इलुष सब्सक्राइब श्राइब टस्वारर सामना मला दो प्रहता होता करने दो एमजी जे वारी होता वप्राते सतीश आहे जिलुशना थासे सतीश दोग्र भ्र।सका जाएंगों प्र।सका झाल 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 12 बॉल्स और 20 रॉन्स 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 इन झाल वेल वाय खल्वलकाबी विनन्थी करदु है करण संद्याकास सत्र आहे वातावरन सुद्धा थोड़सा खराब जाले अनि कुटलास प्रकाल चा प्रकास जूता ची व्यवस्ता या मैदानावर नहीं है मझे सुर्य नाराणाच उपसिती तुम्ही असामना खेलाईचा है GTC लाईव चा स्क्रीन वर तुम्हाला ब्राइटनेस दिस्तो है प्रत्यक्ष या मैदानावर ब्राइटनेस नहीं है जर आस्किंग रेट ने खेल जाला आसता, तर मातरा चांगला सुस सीदी जानावले आसते, बन मातर चांगला शेटा खातालल सतीशने, त्यान अंदर त्याचास पावला वर पावल्टेऊन गणेशने सुझा एक चांगला खातालले, बनुन उसकि काई धावानना रोक लाव ला बिलॉंग करतो राइटाम ओवर्ड विकेट अनिल स्ट्राइक वर असेल बैट्समन मेगनाद बगा चेंडूचा वेक भनाड होता त्या चेंडूला तुम्ही कट करू शकत नहीं है तुम्हाला ड्राइव करना घंपल सरी होता पन्ड कट करनाचा प्रहतना फसला है अनिल अकरा चेंडू मदे वीज जावन शिगर दसेल मेगना स्ट्राइक वर अनिल जब और 10 गोलन दसे करतो है या चाहुतिया शिटका मदे राइटा मुर्द विकेट बाराते पंत्रा पावलन साहरन अ या वेस मतर पूल करनाचा प्रहतना बैच्चा वर्चा भागा चेंडू लागतो है नो मैंस लैंड मदे चेंडू लैंड होता है दर्माचा काला मदी मदे एक दाव कम्पल रिक्वेस्ट दाचेडू देकोडिस दावनची गरस ट्राइक वरसेल बैट्समन रामकुष्न अपन जर्चेतरक्षान चाहा अडावा घेतला तर पास शेतरक्षक ओंसाइड लाए चार शेतरक्षक ओफसाइड ला तैनात केला गेला है थोड़ा पंबल जार होता पंड्स आतर दावा आसकिंग रेट बाराचा जाला है आता मातरा हलोलू आसकिंग रेट वालत चाललेला है नव चेंडू मदे अटर दावनची गरस ट्राइक वर मेगनात आहे मेगनात कर देखेल तो ख्लास आये गणुवत आए अनुबवव है सर्वत महत्वात्वाचा 40 प्लास मदे काई आहे दर तुम्चा अनुबव थेज ट्रुन पढ़न मेद तुम्ही कशा पड़चा और क्रिकेट घलड़ होता तेस क्रिकेट तुम्हाला आता कहिवल आसकिंग या फास्ट फोर्मेट में तुम्हाला थेखेल तुम्छे बैट मुदू धावा आलापाइजेथ न आट चेंडूत अट्रादा बंचे कर रहे हैं सम्मीकर कटीन होन बस लेला है मंजच का या मैदानावर कुटला संग जिंकेल याची शास्वती आपन लावुशकत ने सटा लावुशकत ने करन वाटला होता की पहिलाड़ाव समप्त जललन अंतर की सहजा सजी जिंकेल एमबी वारियर सा संग पड़ मात्रा खुपत सांगली भेदक गुलंदाजी हताल ले तिमाजे जैमलार चा गुलंदा जानी अने अक्षर चा थमूंटे उले जखुरूंटे उले एमबी वारियर संगला तुना एज लागते है फ्लाइसलिप शेत्रा चेंडू निक्तो एकस दाव मेल एमजी वारियर स्थोड़ा संकटा सापडलेला आहे और संकटा तुन बाहर करना साथी मेगनाद गोंदले है प्रमुक अस्त्राला वापरल जाते जो नोन्स्ट्रेक एगला तुमाला पयाला में तुन संक्या जाले ती मांजे चेंडू शिल्ला कसिल सात बॉल्स सत्रा दावंची गरज आहे चला प्लीज घाई कर आमित्रां नो वारम वार ही विननती असेल कि कुटला स्वेल वायान जाता लगेचा सामना और टेवा साच चेंडू सत्र दामंचे गरज ताना जी पाटे इल कुटला संगा जींकेल आमितु मला विचारू शकत नहीं करन तुमी साच चेंडू मदे सत्र दामंचे गरज या अनिलने सुद्दा चारस दामंचे गरज तितकाच कवतूक अनिलस सदासाई जेटका कवतूक सतीच्च वत जितका कवतूक गनेश सोत जितका कवतूक न्यानेश्वर्च वत चारी चारी गोलंदा जानी एकोनोमिकल शटका हताललीली आहेद आता सहाच चेंडू मदे सुदा दामंचे गरज असेल चला प्लीज गाई कराव रिक्वेस्ट नवीन गोलंदा स्कोन असेल जो शेवट्च शटकाची जबाबदारी स्विकारिल दीनेश असिल तर आता आपन प्रदीपडिल यांचा कड़े देखीला थोड़सा वल्डारों साचेंडू मदे सोड़ा दामंची गरज अहेल संद्याकास सत्रा है तुम्हाला काय वाट्टे कुटल्या संगाचा पलडा आता भारी आहे पलडा दोनी संगांचा है धन्यवाद मनीश फैडल साहे बगया काय होते है क्रिकेट है क्रिकेट मदे काय हो सकते है दिनेश कुले जी मार्क वर प्रेतन चंडु दुगुन जाते तुमझे वाइड़ा लॉंग अला एक दाव पूर्ण दुसरे जाता कॉल आहे पंड मात्रा तितकत चपल श्यत्राक्षन एक जामेल पाच चंडु पंद्रा तावंची गरजा तेस तीन चंडु पर तीन शटकर आता ये तिल क्या संदागाजा सत्राम अधिते पाणतल की घरजित असल नक्येच माजा मित्रा है मेगा हां मारू शकतो तीन शटकर मारनेची कुवत थे चता है पागया काय करता है यहावय सत्वोडस अक्वाड फूल स्फटका पाला मेहाला है, जासतो वेल घ्रतला होता मेगनाथने अटे आवनस मातर फटका विवस्तित कनेक्ट जाला नही है बाद चेंडु सा वेग चेक करन चेंडु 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 ची उन्ची चेक करन देम अनुबभी ठीपलंदा जाई तेटा धार्गल फटका उता नंगएच रामकृश्न वर सगी मदार आद ढोगया काय करतु है चार छेंडू तो यहा नाद चेंडू जह पास्टार करो ट आउचीची संधिया है आणि बादो वहल फलन दास रामकुरिश्न तीन चन्डुत सव्धा दावंची करज। कर दो ने निवां इश मने रहे कि लोग्त शुच असिल करने टैंचा संगाय जाए मलार आने जाव पास वहीए जा समीब जावन पोस्ला है पंड मेगनाद को वंदड़े वक्त तो काई ही वेगनीच काई तरी ये नियती तज़ते करन फलंदाजी करना राजो वेगना ताहे अपोजिक संग त्याच्छा ओंडर्शिप साहे अड़ी तो फलंदाजी करतो हे थीन चंड मदे चवदाधावांची गरज आए जागा मारु शकेल मनिश पाटिल साहे मिन पारुटुशिक पारुटुशिक पाश्य रुपे एक शक्कार राणा चाओधावा केले तनिया तरी माजा करना हजार रुपे जाए बारुटुशिक यावे सब एक फूट लाज जाओन चेंडु लाएट करने प्रेतन चेंडु वहते हो तुमाजे मिड़ोप चा शेत्र तुमाला गोलंदास योग्या चुंडी देना तुमाला प्रत्येक चुनु फुल्टॉस ओवरपीच मिलना ने तुमाला स्वतावन इंप्रोवाइज करा वाला लागेल प्रत्येक स्ट्रोक की वाल राईव करने साथी आडि त्यान अन्ता तुम्चा फलंदास आनी गोलंदाजी करता है ओफस्पिन, लेक्स्पिन, स्ट्रेटरार सगे बाल टाकता है जबरदस्त गोलंदाजी दावसंगे चोविच जले गोलंदी जिमारक वर दिनेश तुन्ना एक दा ओफसाईल ड्राईव करने सा प्रेत जाला होता फस्तला है और आता मत्र आपचारिक त सेल आणि जोपास विजय ई जाला है तो मंजेच जै मल्लार वागबिल आसंग लास्ट वाल आणि गरज आहे ति मंजेच तेरा दावंची आणि आशापत्त दिने सामना जिंग तोय जै मल्लार वागबिल आणि विजय